गर्मी में काली और गोरी बहन का ससुराल में बंटवारा। अरे मेरी ब्लू वाली ड्रेस कहाँ है, कहीं दिख नहीं रही। तभी शिखा की बहन हेमा ब्लू ड्रेस पहनकर उसके सामने आती है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कपड़ों को हाथ लगाने की? अरे तुम्हारे काले रंग पर ये ब्लू रंग बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। तुम ऐसा क्यों बोल रही हो? इसमें ऐसा क्या है जो मुझ पर अच्छा नहीं लग रहा? और तुम मेरी बहन हो तो क्या मैं तुम्हारी ड्रेस नहीं पहन सकती? ये ड्रेस मेरी है और इसे मैं ही पहनूंगी। तुम मेरे कपड़ों को हाथ भी कैसे लगा सकती हो? इसे अभी के अभी उतारो। तभी वहां शिखा की मां ममता आती है। क्या हुआ बेटी, क्यों चिल्ला रही हो? अपनी काली बेटी को समझा लो मां, मेरे कपड़े पहन लेती है और मुझे बताती भी नहीं है। मैं नहीं चाहती कि ये काली कलूटी मेरे कपड़ों को पहने। अरे ये भी तो तुम्हारी बहन ही है, इस तरह तुम बर्ताव क्यों करती हो? उसका रंग काला है तो जरूरी है उसके रंग के बारे में बार बार कहना। मेरे जितने भी कपड़े पहन ले लेकिन रहेगी तो हमेशा काली ही। इसको क्या लगता है कि मेरे कपड़े पहनकर ये हुस्न की परी बन जाएगी? अरे ये हमेशा काली है तो गंदी ही दिखेगी। क्या बोल रही हो, ऐसे ये तुम्हारी बहन है। देखो आगे जाकर तुम्हें ससुराल में एक साथ रहना है। अभी से बहनों में इतने मनमुटाव रहेंगे तो आगे जाकर तुम्हें परेशानी होगी। हरगिज नहीं, मेरी शादी और इसकी शादी एक ही ससुराल में बिल्कुल भी नहीं। इतना कहकर शिखा गुस्से में वहां से चली जाती है। हे भगवान, इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता, कितना गुस्सा करती है। छोड़ो, तुम उदास मत हो, तुम्हारी बहन का तो काम ही है बेवजह की बातों पर लड़ाई झगड़ा करना। जाओ तुम अपने कॉलेज चली जाओ, तुम्हें देरी हो जाएगी। अपनी बहन की इतनी सारी बातें सुनने के बाद शिखा उतरे हुए मुंह से कॉलेज चली जाती है, जहां पुलिस के सभी लोग उसके ऊपर ब्लू कलर की ड्रेस देखकर हंसने लगते हैं। अरे अरे देखो ब्लू कलर की ड्रेस में कितनी अजीब लग रही है ये, जैसे कोई पानी में काली ब्लू कलर की मछली हो। ये सब सुनकर हेमा को बहुत बुरा लगता है। वो जब वापस आती है तो बिना खाए ही अपने कमरे में जाकर सो जाती है। इससे ममता ये समझ जाती है कि उसका आज का दिन भी कॉलेज का बिल्कुल अच्छा नहीं गया। तो वहीं उसकी गोरी बेटी शिखा अपने दोस्तों के साथ लेट नाइट पार्टी करके घर पर आती है। अपनी दोनों बेटियों को देखकर ममता बहुत जल्दी उनकी शादी का फैसला लेती है।
अरे जैसा आपने कहा था लड़के बिल्कुल वैसे ही है। आपकी दोनों बेटियां वहां खुश रहेंगी। आप कहो तो मैं शादी की बात बढ़ाता हूँ।
मुझे लड़के पसंद हैं, आप इन्हीं लड़कों से मेरी बेटियों की शादी की बात करो पंडित जी। पंडित लड़के वालों से ममता की दोनों बेटियों की शादी के बारे में बात करता है। इधर उर्मिला को भी ममता की दोनों लड़कियां पसंद आ जाती हैं, जिसके चलते वो खुद ममता के घर जाकर रिश्ता पक्का करके चली जाती है। चलो मेरी दोनों बेटियों के एक ही घर में रिश्ते तो हो गए, अब ये एक ही ससुराल में रहकर एक दूसरे की परेशानी में सहारा बनकर धीरे धीरे खुशी से रहने लगेंगे और उनके बीच की नफरत की दीवार खत्म हो जाएगी। जैसे कि ममता ने सोचा था वैसा बिल्कुल नहीं होता। शादी के बाद भी शिखा अपनी काली बहन को कुछ नहीं समझती थी। उसकी काली बहन उस उम्र में बड़ी थी, लेकिन उसकी शादी करके छोटे बेटे से हो जाती है और शिखा के घर के बड़े बेटे से। तो वहीं उनकी शादी के बाद उनके साथ गांव में वो रहने के लिए जा रही होती है।
तुम सब अपना ख्याल रखना, गांव में कुछ जमीन है और कुछ बाकी के काम रह गए हैं। मैं कुछ समय गांव में ही रहकर सभी काम निपटाना चाहती हूँ, इसलिए गांव जा रही हूँ। अरे माँ जी, अभी तो हमें आपकी सेवा करने का मौका भी नहीं मिला और आप इतनी जल्दी गांव जा रही हो, वो भी रहने के लिए। अरे बहू, तो चिंता मत कर, बहुत जल्दी मैं वापस आ जाऊंगी। उर्मिला इतना कहकर चली जाती है। हेमा यहाँ थोड़ी सी खुश रहती है। आज तक उसके रंग को लेकर किसी ने भी उससे प्यार से बात नहीं की थी, लेकिन उसकी सास को उसके काले रंग से जरा भी फर्क नहीं पड़ता था। वो अपने सामने हेमा और शिखा दोनों को ही एक समान बहू का प्यार देती है। उसके जाने के बाद शिखा अपने कमरे में अपने आप से कह रही होती है, पता नहीं क्यों कुंडली मारकर मेरी काली कलूटी बहन मेरी जिंदगी में बैठ गई है। मुझे इससे छुटकारा पाना है, आखिर मुझे इससे छुटकारा कैसे मिलेगा? शिखा अपने कमरे में यहाँ से वहां घूमते हुए ये सब सोच रही थी कि तभी उसे एक सुझाव आता है। इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है अगर मैं माँ जी के पीछे इस घर का बंटवारा कर दूं। अब शिखा का पति घर का बड़ा बेटा था, इसी के चलते शिखा अपने पति को अपने देवर और अपनी बहन के लिए भड़काना शुरू कर देती है। आपका भाई काम का काज का ना दुश्मन अनाज का। अरे उसे जितना खाना दो उतना कम होता है, लेकिन घर में काम करके मेहनत से पैसे लाना जैसे उसके हाथ में ही ना हो। मुश्किल से वो चार पैसे कमाता भी है तो उस काली कलूटी के ऊपर उड़ा देता है। मैं तो ये चाहती हूँ कि आप उसे इस घर से निकाल दो।
तुम ये क्या कहना चाह रही हो?
अपने आने वाले बच्चों के बारे में सोचो, क्या उनके हिस्से में उन्हें कुछ नहीं मिलने वाला? वैसे भी तुम्हारा भाई अनपढ़ जाहिल गंवार है, उसके बच्चे तो अनपढ़ ही रहेंगे। तुम अपने फ्यूचर के बारे में सोचो और घर का बंटवारा करके आधे से ज्यादा सब अपने पास रख लो। शिखा के कहने पर हेमंत थोड़ी देर सोच में पड़ जाता है, जिसके बाद वो उसकी बातों में आकर अपनी माँ के जाने के बाद घर का बंटवारा कर देता है। घर के बंटवारे में उसके भाई को घर के ही बाहर एक छोटा सा कमरा मिलता है, तो इतना बड़ा घर शिखा अपनी और हिम्मत के नाम करवा लेती है। मालकिन रहेगी घर के अंदर और नौकरानी रहेगी घर के बाहर। <laughs> शिखा अपने आप से ये कहकर बहुत खुश होती है। इधर उसकी छोटी काली बहन गर्मी में रहने लगती है। गर्मी में रहते रहते उसे काफी समय हो जाता है और कुछ समय बाद उसको एक बेटा भी हो जाता है। हेमा गरीब तो हो ही चुकी थी, अब उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि गर्मी से बचने के लिए वो अपने कमरे में एक पंखा भी लगा सके। अब हम लोग क्या करें, यहाँ तो बहुत गर्मी लग रही है, पंखा भी नहीं है, गर्मी की वजह से मुन्ना को भी सर्दी गर्मी लग गई है।
तुम चिंता मत करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं नौकरी ढूंढ रहा हूं।
ठंडे पानी के लिए हेमा को अपने घर में सौ बटा पचास का एक मटका लाकर रखना पड़ता है। जब उसके अंदर दो से तीन घंटे में पानी ठंडा होता है तो वह उसमें से तभी पानी पी पाती, वरना रखा हुआ पानी उसे उबले पानी की तरह लगता है। हे भगवान, ये परेशानियां हमारी कब तक चलती रहेंगी?
जब तक माँ वापस नहीं आ जाती तब तक ऐसे ही चलता रहेगा। माँ को गए हुए भी दो से तीन साल हो गए हैं, वो अभी तक गांव से लौटी ही नहीं। माँ के आते ही बंटवारा खत्म हो जाएगा।
उसी दिन उर्मिला गांव से घर वापस लौट आती है। अरे बड़ी बहू, छोटी बहू, कहाँ हो तुम दोनों? जल्दी से यहाँ पर आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए गांव से क्या क्या सामान लेकर आई हूँ। तभी उसके सामने उसकी गोरी बहू शिखा और उसका बेटा आता है।
अरे माँ, आप आ गई?
तभी वहां विशाल रोते हुए आता है।
माँ, भाभी, भैया, मेरे बेटे की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, गर्मी की वजह से उसे अस्पताल लेकर चलो।
अरे मेरा पोता, चल हेमंत जल्दी से गाड़ी निकाल। उर्मिला अपने बड़े बेटे की गाड़ी में बिठाकर अपने पोते को अस्पताल लेकर आती है। अब जब वह अपनी काली बहू और बेटे की हालत देखती है तो वो हैरान रह जाती है। मेरे जाने के बाद गोरी बहू और बड़े बेटे इतने अच्छे से रह रहे हैं, लेकिन तुम दोनों की ये हालत कैसे हुई? माँ जी, शिखा ने घर का बंटवारा करवा दिया था। ये सुनते ही उर्मिला के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। हेमंत, ये सब मैं क्या सुन रही हूँ? तेरे रहते इस घर का बंटवारा कैसे हो गया?
हो गया तो हो गया ना मन, इसमें कौन सी बड़ी बात है। मेरी पत्नी शिखा को इस काली कलूटी का घर में रहना पसंद नहीं था, इससे हमारे स्टैंडर्ड गिरता। ऐसी लड़की हमारे परिवार का हिस्सा कैसे हो सकती है?
ये सुनते ही उर्मिला सबसे पहले हेमंत को जोरदार तमाचा मारती है और उसके बाद वहां खड़ी शिखा को भी। आज तक मेरे रहते इस घर के अंदर बंटवारे की बात तो बहुत दूर की है, एक दूसरे से नाराज रहने की बात तक नहीं हुई, और आज तूने अपने भाई को अपनी बीवी के कहने पर बंटवारे के चलते अलग कर दिया। इधर तू एसी की हवा में रह रहा है, उधर मेरा छोटा बेटा गर्मी में परेशानी से जूझ रहा था। अरे तुम दोनों को इन दोनों की हालत का जरा भी अंदाजा है? आज तुम्हारी ही कारण इनका बच्चा अस्पताल में एडमिट है। उर्मिला के ये सब कहने पर और उसके हाथों से चाटा खाने के बाद हेमंत और शिखा को अपनी गलती का एहसास होता है।
हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था। भाई हो सके तो मुझे माफ कर देना।
हेमा दीदी, मुझे भी बहुत बड़ी भूल हो गई, मुझे भी माफ कर दो। आपके काले रंग की वजह से मैं आपके ऊपर बहुत अत्याचार करती रही, आपको गर्मी में सड़ने के लिए छोड़ दिया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ कर दो। कोई बात नहीं बहन, तुम्हें अपनी गलती का एहसास है, मेरे लिए तो इतना ही काफी है। तभी डॉक्टर आते हैं।
अच्छा हुआ तुम बच्चे को समय पर ले आए, सर्द गर्मी ज्यादा बढ़ जाती तो बच्चे की जान भी जा सकती थी। कुछ दिनों में आपका बेटा ठीक हो जाएगा।
हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है। आइंदा इस घर के अंदर बंटवारे की कोई बात नहीं होगी, पूरा परिवार एक साथ रहेगा और सबको बराबर का हक मिलेगा। इस तरह उर्मिला बंटवारे को खत्म कर देती है, जिसके बाद काली बहू अपने पति और बच्चे के साथ वापस से अपने कमरे में आ जाती है और उसके साथ उसे कमरे में एसी लगवा देती है और सभी परेशानियां खत्म हो जाती हैं। सभी एक साथ खुशी-खुशी रहने लगते हैं।